उत्तराखंड में नगर निकाय के चुनावों को लेकर लगातार संशय बरकरार है। सरकार ने प्रशासकों का कार्यकाल तीन महीने के लिए और बढ़ा दिया है। पिछले कई महीनों से राज्य में निकाय चुनाव पर कसरत चल रही है, लिहाजा सरकार अभी तक फाइनल डिसीजन नहीं ले सकी है। नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायतों में निकाय चुनावों की तैयारियां कर रहे प्रत्याशियों को भी एक बार फिर झटका लगा है। लिहाजा मामला नैनीताल हाईकोर्ट तक भी पहुंचा है। हाईकोर्ट की तरफ से भी राज्य में तय समय पर निकाय चुनाव कराए जाने के निर्देश थे। करीब दो महीने पहले ही सरकार ने हाईकोर्ट में निकाय चुनाव को जल्दी कराए जाने की बात कही थी। सरकार की ओर से यहां तक कहा गया कि निकाय चुनाव में अब प्रशासकों का कार्यकाल नहीं बढ़ाया जाएगा। दरअसल रविवार को इस संदर्भ में एक आदेश जारी हो गया, जिसमें कहा कि प्रदेश में लोकसभा चुनाव की आदर्श आचार संहिता लागू होने से नगर निकायों की निर्वाचन प्रक्रिया संपन्न होने में देरी हो रही है। इसके चलते प्रशासकों का कार्यकाल तीन महीने और नगर निकायों के बोर्ड का गठन जो भी पहले हो तब तक के लिए बढ़ाया जाता है। दरअसल उत्तराखंड में एक दिसंबर 2023 को नगर निकायों के बोर्ड का कार्यकाल समाप्त हो गया था। ऐसे में इसके बाद जिलों के जिलाधिकारी को प्रशासक के तौर पर नियुक्त किया गया था। जिलाधिकारियों का बतौर प्रशासक का कार्यकाल भी इकतीस मई 2024 को छह महीने में पूरा हो गया है। एक्ट के हिसाब से यह प्रशासक 2 जून 2024 यानी छह माह तक के लिए तैनात हो सकते हैं। ऐसे में अब सरकार के सामने संवैधानिक संकट की स्थिति पैदा हो गई थी। लिहाजा आचार संहिता का हवाला देते हुए राज्यपाल से अनुमति लेने के बाद अब प्रशासकों का कार्यकाल और तीन महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। दोस्तों, आप निकाय चुनाव में हो रही देरी को कैसे देखते हैं, हमें कमेंट्स कर अपनी राय जरूर बताएं।